गुन मॉर्णिंग बच्चों कैसे हैं आप सब? I hope सब घर पर होंगे, स्वस्थ होंगे और सुरक्षित होंगे तो चलिए आज की हम क्लास शुरू करते हैं, आज की क्राफ्ट क्लास में हम पेपर प्लेट से फिश बनाना सीखेंगे जो चलिए शुरू करते हैं, सबसे पहले हमें फिश बनाने के लिए इस तरह की एक पेपर प्लेट की जरूत होगी और इस पेपर प्लेट में सबसे पहले हम वाटर कलर का यूज करेंगे इसकी back side में कलर करने के लिए orange कलर यूजकर रहे हूं और इसकी back side में हम कलर करेंगे कलर करने के बाद हमारी paper plate इस तरह की होगी इस पे जो है और इंज कलर कर दिया है अब हम जो है सर्कल शेप में छोटे-छोटे सर्कल शेप बनाएंगे, आपके पास कोई भी इस तरह का वेस्ट पेपर हो, कलर पेपर, तो आप उससे छोटे-छोटे सर्कल शेप में जो हैं सर्कल बनाएंगे छोटे-छोटे इस तरह से, जैसे कि मैंने इस तरह के छोटे-छो चोटे सरकल बनाए हैं इस तरह से आपको सरकल बनाने हैं उसके बाद हम फिंस बनाएंगे मचली की फिंस बनाएंगे इस तरह की शेप बनाएंगे हम और उसकी कटिंग करेंगे कटिंग करने के बाद आपकी फिंस इस तरह से बन जाएगी उसके बाद पेपर प्लेट पे हम जो है इस तरह से कटिंग करेंगे ट्राइंगल शेप पे जिसे की फिस का मुझ बनेगा इस तरह से हम कट कर लेंगे और जो हमने पाट काटा है प्लेट का इसको हम बैक साइड में लगाएंगे जिसे की फिस की टेल बनेगी इसे हम पेस्ट करेंगे ये देखिए इस तरह से हम इसे पेस्ट कर लेंगे इसके बाद जो हमने फिंस बनाए हैं वो हम इस तरह से लगाएंगे आप देख सकते हैं कि जो फिंस मैंने काटे थे वो इस तरह से हम लगाएंगे और नीचे की साइड भी हम दूसरी फिन्स लगाएंगे ये देखिए हमने दोनों साइड में फिन्स लगा दिये हैं इसके बाद ये जो छोटे-छोटे हमने सर्कल बनाये हैं वो हम फिस के इस साइड में लगाएंगे और सर्कल को पहले हम ऐसे फोल्ड कर देंगे इस तरह से fold कर देंगे फोल्ड करने के बाद इसे paste करेंगे आप देख सकते हैं कि जो हमने हमने चोटे चोटे circle बनाए थे यह थे बहुत हैं पर और पेस्ट कर दिने हैं अब हम फिश कीопас आई बनाएंगे तो चलिए बनाते हैं मैंने यहाँ पर एक सरकल सेब बनाई है इसको हम काटेंगे तो आप देख सकते हैं कि हमारी फिश तयार है तो आज की क्लास में इतना ही थैंक्यू क्लास